सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासिया, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी एक सपने के तूटकर चकन चूर हो जाने के बाद, दूसरा सपना देखने के होसले को जिन्दगी कहते हैं प्रभू ना दंड देते हैं और ना माग करते हैं, वो तो कर्म फल के तराजू हैं, जो बस इनसाफ करते हैं सुख दुख का बटन तुम्हारी हाथ में हैं, तुम उसे खुद ही ओन करते हो और खुद ही ओफ करते हो इश्वर के न्याय की चक की धीमे चरूर चलती हैं, पर पिस्ते बहुत बारीक है आज का पंचांग 17 गस्त 2020 देंश उम्मार भाद्र पदमास के क्रिश्न पक्ष की त्रयोदेशिति थी दो पहर बारा बचकर 35 मिलट तक रहेगी इसके उपरांद चतूर दशिति थी प्रारम हो जाईगी पुनरवशु नामक नक्षत्र सुबद 6 बचकर 44 मिलट तक रहेगी इसके उपरांद पुश्य नक्षत्र प्रारम हो जाईगी आज का राहुकाल अर्थात दिन का सबसे असुपसम में सुबद 7 बचकर 45 मिलट सी, 9 बचकर 19 मिलट तक रहेगा आज का भिजीत महुरत अर्थात दिन का सबसे सुपसम में दो पहर 12 बचकर 5 मिलट सी, 12 बचकर 56 मिलट तक रहेगा आज शंद्रमा करकराशी पर संचार करेगी और आज शूरिय सिहराशी पर रहेंगी सिहराशी 17 गस्त दो हचार बीस देन शोब मार आज अब विश्यश करहल के फुल के मूड में रहेंगी सब शमश्याओं का सामना चेहरे पर मुस्कुराहत के साथ करेंगी आज किसे भी विवाद में दोस्तों की भूमी का अदा करशकते हैं आपकी मौजूद्गी से खुशी और रौनक रहेगी और साम को पार्टी की ज्यान बने रहेंगी पैत्रिक प्रोपर्टी से सम्मंदित कोई मामला चल रहा है तो आज उसके बारे में विचार विमर्ष करने का उचे समय है कुछ रुकेह वेकारियों पर अधिक ध्यान दे उनके आज बनने की उचे संभावना है आज के दिन आपके मन में कुछ चीजों को लेकर कन्फ्यूसन के इस्थितिप बन रही है आपको निर्णा लेने में असुवीधा रह सकती है अपने मन के अवाज अवश्य शुनी अच्छा आपके मुड में कुछ उतार चड़ाओ हो शकता है अज बावनाओं के अधिकता रहेगी जिस कारण अज लिया हुवा निर्णा गलत भी हो शकता है अपने गुस्से को शांत रखने का प्रयास करें अपने आथ में विस्वास में अश्कमी ना होने दी शौधानिया अपने स्वभाव में लचीलपन बना कर रखें आपका जरा सभी क्रोधा आपके बनते हुए कामों को बिगाड सकता है अंचान व्यक्तियों से कोई भी संपरकन ना करें लव लाइफ की बात करें तू पिछले कुछ दिनों सा आपके वरतमान या होने वाले संबन को लेकर आपके मन में धेरशारी चिंताएं और शंदे है आज सारे संदे मिड़ जाएंगे और आप अपनी संबन को अपने साथी के बारे में इसपश्ट होकर सोच पाएंगे आप अपनी लव लाइफ के बारे में अच्छा और इसपश्ट निर्णय भी ले पाएंगे अपने कारियों में जीवन साथी तथा परवारिक लोगों की सला विशार विमर्श पर भी अवर्श्य दिहान दे इससा आपके काम सुचारूर रूप से बनते चाहेंगे करियर की बात करें तू जब लोह गर्म हो तू उस पर निशाना लगाएं या विशेश रूप से प्रेरख वक्ताओं की भूमीका या इसी तरह की भूमीका वालों के लिए एक महान दिन है आज अब जन्ता के साथ बैता शमवात करने में सक्छम होंगे और आपको उसके लिए उचित भुगतान भी किया जा सकता है तो आप आगे बढ़ें और इस तरह प्रदर्शन करें कि लोग आपकी बाते सुनने के लिए ललाईत रहीं शेहत की बात करें तू आपको आज यह मैसूस होगा कि सेहत का सम्मझ शरीर के बज़े मन से अधिक है आज इसे समझने के बाद अपनी चिंता तथा तनाव से चुटकारा पाने की दिसा में पहला कदम उठाएंगे और इसे ना केवल आपका स्वासबल की प्रवित्ती में भी शुधार होगा कोई प्रेणा दायक टेप सुने या अराम दायक मसाज की योशना बनने तो अच्छा सम्मंदित कोई समझाएं जैसे मुहासर आदी आपको परश्यान कर सकती है आज का उपाए आज अफ शेवलिंक पर पांच अमरी चड़ाएं दोस्तो वीडियो को लैक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में आपका देश शुग हूँ